जय जिनेंद्र। लॉकडाउन के चलते अगर घर में सब्जियां ना हो तो कोई बात नहीं, अगर घर में कोई भी फ्रूट हो तो हम उसमें से भी सब्जी बना सकते हैं। आज मैं हरे धनिए का यूज़ करके ग्रीन grapes की सब्जी बनाने वाली हूँ। तो सिंपल और इजी recipe के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जैन धर्म में पालक की भाजी का यूज़ नहीं होता है, तो आज मैं यहाँ पर ग्रीन grapes की सब्जी बना रही हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर हरे धनिए की ग्रेवी बनाने वाली हूँ। आजकल लॉकडाउन के चलते जिस तरह से हम सब्जियों का यूज़ कर रहे हैं, मैक्सिमम जितना यूज़ हो हमें वो करना चाहिए, जितना हो सके उतना कम वेस्ट करना चाहिए। तो मैंने भी आज यहाँ पर जो बड़े-बड़े डंठल है जो नहीं यूज़ कर सकते हैं ये वाले, इसे हम फेंक देंगे। और धनिया की पत्ती है जिसका हम यूज़ करेंगे। और ये जो हमने छोटी बारीक वाली पतली वाली जो है वो सारी धनिया की जो डंडी है उसका हम यूज़ करेंगे और इसे हम फ्रिज के अंदर रख देंगे। पहले हम इसको हम छोटे-छोटे बारीक पीस कर लेते हैं इसके। धनिया भाजी वैसे भी बहुत ही हेल्दी रहती है, तो अगर इसका आज तो मैं ग्रेवी बनाने में यूज़ कर रही हूँ, पर अगर इसकी ग्रेवी ना भी बनानी हो तब भी आप इसे छोटा-छोटा कट करके इसके अंदर हरी मिर्च अदरक डालकर पेस्ट बनाकर भी रख दे, और कोई भी सब्जी में अगर आप इसे थोड़ा सा भी पेस्ट ऐड कर दे तो वो सब्जी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। आ, यहाँ पर मैंने ये छोटे पीस कर लिए हैं। तो चलिए इसे तो हमने काट लिया है, तो अब हम सब्जी बनाना शुरू करें। यहाँ पर मैंने सब्जी बनाने के लिए हरी द्राक्ष लिए 10 से 12 नंग, एक हरी मिर्च ली है और थोड़ा सा धनिया का पत्ता, और ये जो हमने छोटी-छोटी बारीक कट कर ली थी वो ली है। तो पहले गर्म पानी करने के लिए रख दिया है और उसके अंदर अब इसे हम डाल देंगे और 2 मिनट तक इसे उबलने देंगे ताकि ये अच्छी तरह से ब्लांच हो जाए। जब भी आपको ग्रीन ग्रेवी बनानी हो और आप पालक का यूज़ नहीं करते हो तो आप इस तरह से धनिया में से भी ग्रीन ग्रेवी बना सकते हो और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो अब ये 2 मिनट होने को आए, ये अच्छी तरह से उबल भी गया है। हमें ज़्यादा देर तक नहीं उबालना है। अब 2 मिनट हो गए हैं तो गैस को हम बंद कर देंगे। और अब ये जो हमने ग्रीन grapes ली है उसे भी पानी में डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से धो लेंगे। इसे हम साइड में रख देंगे और एक मिक्सर की जार लेंगे और इसके अंदर हम ये जो अभी ब्लांच किया है उसे हम इसमें डाल देंगे। और ये जो बचा हुआ पानी है उसे भी हम वेस्ट नहीं करेंगे। जब भी हम सब्जी कुक करेंगे इसके अंदर हम यही वाला पानी यूज़ करेंगे।
और इसे हमें थोड़ा स्पाइसी बनाना है और इसके अंदर लाल मिर्च यूज़ नहीं होगी, इसीलिए मैंने यहाँ पर एक स्पाइसी वाली हरी मिर्च ली है, इसे भी इसके साथ ही क्रश कर लिया है। तो अब ये हमारा पेस्ट बनकर तैयार है। एक बार अगर पेस्ट बनकर तैयार हो गई तो फिर सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बन जाती है, तीन से चार मिनट में ही सब्ज़ी बन जाती है ये। तो यहाँ पर मैंने गैस को ऑन कर दिया है और हमें हरी सब्ज़ी है, ऊपर से फ्रूट की सब्ज़ी है, तो अगर ऑयल और घी दोनों को अगर मिक्स करेंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। फिर भी ये चॉइस के ऊपर है, अगर आपको सिर्फ घी पसंद हो तो घी में बनाइए और ऑयल पसंद हो तो ऑयल में बनाइए। फिर यहाँ पर जो पेस्ट बनाई वो डाल दी है और जो जिस पानी में हमने इसे ब्लांच किया था वो पानी भी मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और जो हमने वरियाली और अक्खा धनिया का पाउडर जो बनाया था इसे मैं थोड़ा सा आधा चम्मच जितना यूज़ करूँगी। और साथ में ही ग्रेवी का पाउडर भी बनाया था काजू और मगज़ तरी के बीच में से, उसका भी मैं थोड़ा सा यहाँ पर डेढ़ दो स्पून जितना यूज़ करूँगी। इसके साथ में मैं थोड़ी सी शक्कर, थोड़ा सा गरम मसाला, अब इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। इसे हमें हरी सब्जी ही रखना है, इसीलिए मैंने यहाँ पर हल्दी, लाल मिर्च या धनिया पाउडर का यूज़ नहीं किया है। अब इसके अंदर ग्रेप्स को डाल देंगे और देख लेंगे एक बार अच्छी तरह से कि इतने में कुक हो जाएगा। अगर लगता है कि एक सीटी में ये अच्छी तरह से कुक हो जाएगा तो ठीक है, अगर पानी कम लग रहा है तो आप दो तीन चम्मच जितना पानी और डाल दें। अब गैस को बंद कर देंगे और एक ही सीटी बजने तक इसे कुक करना है। अब ये एक सीटी बज गई है तो गैस को हम बंद कर देंगे। इसे अब हमें नीचे ले लेंगे और दो मिनट तक इसे ठंडा होने के बाद इसे अब खोल लेंगे। तो अब देख सकते हो कितना इजी, कितना आसान है। जस्ट दो या पाँच मिनट के अंदर हरी वाली एकदम बढ़िया tasty. आपको इसके साथ में ना एक वरियाली की अच्छी मीठी खुशबू आएगी, पर पता नहीं चलेगा कि इसमें Variyali powder डाला हुआ है। ना ज़्यादा मसाले डालकर भी इतनी tasty और इतनी अच्छी ग्रीन ग्रेप सब्जी, प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो बहुत ही कम मसाले के साथ बनी है हमारी हरी सब्जी, एकदम यम्मी tasty खट्टी मीठी grapes की सब्जी सर्व करने के लिए तैयार है। और मेरी आगे की recipe है जैन सांभर। तो आपको ये चटपटी खट्टी मीठी grapes की सब्जी कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। घर में रहे, स्वस्थ रहे। जय जिनेंद्र।